राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है थप्पड़। समीर निधि का हाथ पकड़कर जोर से मोड़ दिया, जिसके कारण निधि की चीख निकल गई। समीर निधि पर चिल्लाते हुए बोला, बहुत ज्यादा जबान चलने लगी है तेरी, हमें समझाइश दे रही है, हाथ पैर तोड़ दूंगा ना, तब समझ में आएगा तुझे। कहते हुए समीर ने निधि को जोर से धक्का देते हुए नीचे गिरा दिया। एक तो निधि का हाथ मुड़ गया, ऊपर से इतनी जोर से धक्का लगा कि जमीन से सिर भी टकरा गया, जिसके कारण निधि दर्द से कराह उठी। उसे दर्द से कराहती हुई देखकर शकुंतला जी बोली, बेटा एक बार सबक सिखा ही दे इसे, अब तो तुझे समझ में आ ही गया है कि इसका कोई मायके वाला यहाँ आकर बोलने से रहा। बहुत ज्यादा ही जबान चल रही थी इसकी अपने भैया भाभी के सामने। शकुंतला जी की बात सुनकर समीर भी निधि को घूरते हुए देखा। बस मम्मी, आज इसका इलाज कर ही देता हूँ। अपने आप को समझती क्या है ये, नौकरी करती है तो अपने आप को पता नहीं क्या समझती है। आज इसको बता ही देते हैं कि ससुराल में कैसे रहा जाता है। कहता हुआ समीर निधि की तरफ बढ़ा और उसकी बांह पकड़कर उसे जबरदस्ती खींचता हुआ घर के बाहर निकाल दिया और दरवाजा अंदर से बंद कर लिया। निधि चीखती रही, चिल्लाती रही, समीर प्लीज मेरी बात तो सुनो, मुझे घर में आने दो, इस तरह घर से तो मत निकालो। अरे मैं कहाँ जाऊंगी, कहीं पर भी जाकर मरो, पर हमारा पीछा छोड़ दो। या तो शराफत से बहू की तरह रहना सीख जाओ या फिर कहीं और का रास्ता नाप लो। समीर भी अंदर से चिल्लाते हुए बोला, अरे मम्मी कब तक ये तमाशा चलेगा, मुझे बहुत जोर से भूख लगी है। अब उसे तो तुमने बाहर निकाल दिया, खाना कौन बनाएगा? सुप्रिया ने कहा तो शकुंतला जी समीर की तरफ देखते हुए बोली, अरे बेटा छोड़ उसे, सुबह तक तो उसकी अकल ठिकाने आ ही जाएगी, तो सुबह का खाना तो वो बना ही देगी, पर अभी तो भूख लग रही है, बाहर से ही खाना मंगा दे, कुछ तो खाकर आराम करे, बहुत थक गए हैं। शकुंतला जी ने कहा। समीर ने भी खाना ऑर्डर कर दिया और सोफे पर आकर बैठ गया। इधर निधि लगभग आधे घंटे तक दरवाजा खटखटाती रही, यहाँ तक कि निधि के सामने ही सुप्रिया ने बाहर आकर खाने का ऑर्डर लिया, पर निधि को घर में आने तक नहीं दिया। आस पड़ोस के सभी लोग इकट्ठे हो गए थे, पर समीर और उसके घर वालों ने उसे घर में नहीं लिया। निधि काफी देर तक घर के बाहर ही बैठी रही, पर इधर ससुराल वाले खा पीकर अपने अपने कमरे में सुस्ताने चले गए। जब घर की लाइट बंद हुई तब निधि को समझ में आ गया कि ये लोग नहीं सुधरने वाले।
निधि अकेली आते जाते और आस पड़ोस के लोगों की निगाहों का सामना कर रही थी। मायके जा नहीं सकती थी। आखिर करे तो क्या करे। आज पड़ोस की औरतें आपस में बात कर रही थी कि देखो एक वो दिन था जब ये लोग बहू की बलैया ले रहे थे और आज देखो बेचारी को बाहर निकाल दिया। पढ़ी लिखी है, आत्मनिर्भर है, घर का काम तक संभालती है और क्या चाहिए लोगों को बहू से। अरे कभी बहुओं के लिए वक्त बदलता है क्या? क्या फायदा ऐसे आत्मनिर्भर होने का। कितना ही कह लो दुनिया बराबरी की है, पर बहुओं के लिए सोच वही की वही है। सबकी बातें निधि को सुनाई दे रही थी। आखिर कुछ सोच कर निधि उठकर खड़ी हो गई। मैं पढ़ी लिखी हूँ, आत्मनिर्भर हूँ और सबसे बड़ी बात मैं पूरे घर को संभाल सकती हूँ, तो फिर क्यों अपने ससुराल वालों की मोहताज हो रही हूँ। आखिर इन लोगों को सबक ना सिखा दूँ मैं। निधि ने अपना मोबाइल लिया और कहीं फोन लगा दिया। थोड़ी देर बाद में कुछ एनजीओ वाले लोग आ गए, साथ में कुछ पुलिस वालों को भी लेकर आए थे। बाहर खड़ी निधि को देखकर उन लोगों ने निधि से बात की और आस पड़ोस के लोगों से जानकारी लेकर फिर घर के दरवाजे को जोर जोर से पिटना शुरू किया। आखिर इतनी जोर से दरवाजा बजाया जा रहा था, घर में सबकी नींद खुल गई। बाहर आते शोर से घर वाले सब हैरान रह गए। आखिर हिम्मत करके समीर ने दरवाजा खोला। देखा तो एनजीओ वाले पुलिस वालों के साथ खड़े थे। उन लोगों को देखते ही समीर और समीर के घर वालों की सिट्टी पिट्टी गुम हो गई। उन्हें बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि निधि इन लोगों को बुला लेगी। जब निधि ने कंप्लेन नहीं लिया तो वो लोग उसके ससुराल वालों को समझाइश देकर वहां से रवाना हो गए और दो घंटे के तमाशे के बाद मजबूरन समीर और उसके परिवार वालों को निधि को घर में लाना ही पड़ा। घर में आने के बाद सबसे पहले निधि ने अपने लिए खाना ऑर्डर किया। निधि अपना खाना लेकर हॉल में ही बैठकर खाने लगी तो शकुंतला जी बोली, देखो कितनी बेशर्म है, इतना कुछ हो गया और ये यहाँ बैठकर कितने आराम से खाना खा रही है, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। आपसे ही सीखा है सासू माँ। थोड़ी देर पहले पहले आप लोगों ने भी यही सब किया था मेरे साथ। समीर गुस्से में बोला, बहुत तमाशा कर लिया तूने आज हमारे घर का। सबसे बड़ी गलती की तूने जो उन लोगों को बुलाया अब तुझे कौन बचाएगा? कहता हुआ समीर निधि की तरफ बढ़ा। जैसे ही उसने निधि की बांह खींचकर उसे उठाने की कोशिश की, इतने में निधि ने जोरदार थप्पड़ समीर के गाल पर दे मारा। निधि के इस तरह के कृत्य से सब हक्के बक्के रह गए। शकुंतला जी अपने मुंह पर हाथ रखकर हैरानी से निधि की तरफ देख रही थी। वहीं सुप्रिया भी कभी अपने भाई को तो कभी अपनी मम्मी को देख रही थी। समीर अपने गाल सहलाता हुआ उसे घूर रहा था। तेरी इतनी हिम्मत कि तूने मुझ पर हाथ उठाया, भूल गई तू कि मैं तेरा पति हूँ। अच्छा पति, कैसा पति, कौन सा पति, और पति क्या होता है तुम्हें पता भी है? हक जताने आता है पर जिम्मेदारी निभाने तो आई नहीं तुम्हें। पति बनने का तो बहुत शौक है तुम्हें, पर पत्नी का मान सम्मान क्या होता है वो तो तोप पता ही नहीं तुम्हें। अरे बेशर्म, अगर इतनी ही समस्या थी तो चली जाती ना यहाँ से और हमें यहाँ चैन से रहने देती। शकुंतला जी ने कहा तो निधि मुस्कुराकर बोली, अरे इतनी आसानी से कैसे चैन से रहने देती आप लोगों को मैं। जा तो मैं सकती थी पर गई नहीं, और ये थप्पड़ पहले भी मार सकती थी पर मारा नहीं। बस मुझे आप लोगों का चेहरा सबके सामने लाना था, वो मैं लाई। मैंने आपको पहले भी कहा था कि मैं कमजोर नहीं हूँ, पर फिर भी आपने गलती की और क्यों जाऊँ यहाँ से। माफ करना सासू माँ, आपके बेटे ने मुझे जितने थप्पड़ मारे हैं ना, हर एक एक थप्पड़ की कीमत वसूल करूंगी। जिस दिन उसकी कीमत पूरी हो जाएगी अपने आप चली जाऊंगी मैं, पर तब तक आप लोगों का जीना हराम कर दूंगी। और वैसे भी अब मुझ पर हाथ उठाने से पहले दस बार सोच लीजिएगा। सभी को पता चल चुका है कि आप मुझे परेशान करते हो। कल को अगर मेरे साथ कुछ भी होता है ना, तो सबसे पहले आप लोगों को जवाब देना पड़ेगा। फिर आप जाने और आपका काम जाने। समीर कुछ कहने को हुआ तो निधि ने हाथ दिखा कल से रोकते हुए कहा, अभी मुझे बहुत जोर से भूख लग रही है, मुझे खाना खाने दो। और हाँ सासू माँ, कल से आपके घर का काम आप खुद ही संभाल लेना या अपनी बेटी से करवा लेना। अब ना तो मैं आपकी मुफ्त की नौकरानी हूँ और ना ही अपनी कमाई आप लोगों को देने वाली हूँ। अब मुझसे जितना होगा उतनी ही करूँगी, निधि ने कहा और चुपचाप खाना खाने बैठ गई। पर किसी की हिम्मत नहीं थी कि उसे उसकी जगह से उठा तो दे, क्योंकि सबको समझ में आ चुका था कि आज बहू बोल चुकी है।
जो अब चुप नहीं होने वाली। वह दिन था और आज का दिन है। उसके ससुराल वालों ने उसे कभी परेशान नहीं किया। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और इस कहानी पे आप लोगों की क्या राय है हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।